आप तो डीजे बजवा रहे हो, आप तो जो है वो उचलवा रहे हो, बहुत से हिंदू इसमें कह सकते हैं कि देखो ये फिर ऐसी बात कर रहे हैं, अब में उक्तेश्वरा नंद। लेकिन जो सच है वही तो हम कह सकते हैं, मुसल्मान की दुकान है, हिंदू नोकर है, बनाने वाले सब हिंदू हैं, और मालिक जो है गला पर बैट करके मालिकाना कर रहा है, अब नाम लिख दिया गया कि ये, और उस दुकान में इसका आर्थिक असर पड़ेगा, आर्थिक असर पड़ेगा, तो मालिक क्या करेगा, मालिक की तो दुकान रहेगी लेकिन वह छटनी कर अब उनको दोनों के अंदर वेदा आगया, अभी तक तो ये सब जात द्यान में नहीं थी, यदे भी जानते थे कि ये मुसल्मान है ये ये हिंदू हैं, लेकिन इस भावना को अभी बल नहीं था, अब बल आ जाएगा इस से, हर समय हिंदू मुसल्मान की दृष्टी से एक हमको मजबूर नहीं कर सकता, कोई ऐसा कानून नहीं है संसार में, जो किसी को पवितर जीवन जीने के लिए मजबूर कर दे या पवितर जीवन छोड़ने के लिए मजबूर कर दे, असल में पवितर जीवन जीना की अपवितर जीना ये अंतह करन से व्यक्ति के अंदर से ब को सुरियोंदे के एक थोड़ा पहले थोड़ा बात तक में संध्या करता दिखाई देगा अगर नहीं दिखाई देगा तो सिरकलम कर लिया जाए है तो सब लोग संधिया करने लगें थी कर राजाग्या है कोई क्या करेगा तो मानना ही पढ़ता है तो एक पंडिश जी थे वह पहले से भी संधिया करते थे उनको राजाग्या की जरूरत नहीं थी लेकिन तबियत भिगड़ गी पेट खराब हो गया अब जिस समय वो संधिया बन गए अब उनको भागना पड़ा लोटा ले करके पानी ले करके पहले बाहर जाते थे लोग तो भागे अब जा करके एक मेड़ के पीछे बैट करके वो सोच करने लगे उसी समय राजा की सिपाही निकले तलवार नंगी ले करके कि जो संध्या करता नहीं दिखेगा उसका सरकलम कर ली जाए आब वो विचारे सोच कर रहे थे अब उन्होंने देखा कि पुलिस नंगी तलवार लेके आ रही है और हम तो संध्या कर नहीं रहेंगे अब क्या करें तो फिर उन्होंने वो जो आपदस्त के लिए माने पानी छूने के लिये जो लो्ता बर्कर के ले गये थे उसी पानी से मंत्र पढ़ना सुरू कर दिया और का माति या की शड़िया और CHP कर दिया इस तरह से संध्या नहीं आए ना तो तो इस तरह के जो आदेश है वो बाहर से नहीं आएंगे देखिए इसलिए हम कहते हैं कि राजनीती माने राज्य के अलावा की भी शक्तियों की जरूरत है ये जो धर्म शक्ति है हमारा जो पीठ है ये किसलिए बना है कि कानून से जो लोग नहीं मानते हैं उनको हम अंतहकरण से मनवा दे हम उनकी ऐसी समझाईश करें कि ज लेकिन कहीं कोई अत्याचार नहीं होता है क्यों कि उनकी समझ है यसी बढ़ने करने के मिलेगा तो ऐसी परिस्थिती में धार्मिक सिक्षा की नईतिक सिक्षा की आवसक्ता होती है ही है जब हम यह सिक्षा दे देंगे की भाई तुमको अपनी पवितरता को से नहींको गांएक देले का आज की परिस्तिति यह है कि पहले जो धर मांतरन करते थे वह लोग नाम बदल देते थे आज पूरे देश में धर्मांतरण तो तेजी से चल रहा है हम लोग सब जान रहा है जगा जगा रिपोर्ट रहती है लेकिन अब उन्हों नाम बदलना बंद कर दिया अब इसलाम वाले भी ने गर्ण कर रहा है तो नाम नहीं बदल रहा है और इसाई वाले भी convert कर रहा है तो नाम नहीं बदल लें वो नाम वही रहने देते हैं अब हमने तो नाम देखा बोर्ड में और नाम देखकर के हमने खरीद लिया और खा लिया तो क्या सही हो गया फिर दूसरी बात जिए है कि जो बस्क्तु हम ले रहे हैं जैसे फल की दुकान में आप नाम लिख भा रहा है अब वो फल کس ने होड़ा किस ने पाला किस ने उसमें पानी सीचा क्या किया कैसे आया कैसे गया पैर में रखा रहा कि युँआ है कुछ पता रहता है तो ऐसी परिस्तिती में केवल सामने सामने की बात आप कह रहे हैं तो आप पिर अचानक कर दे रहे हैं पहले ऐसी कोई सिक्षा का आप बर्ग चलाते कि जो कामड़ी हैं उनका प्रसिक्षन होगा उनको समझाया जाएगा कि देखो शाहत्र के अनुसार, जिस समय हम कामड ले करके चलते हैं, उस समय हमको पवितरता की आवस्यक्ता होती है, पवितर भोजन करना आवस्यक होता है, पवितर जीवन जीना होता है, आप तो डीजे बजवार है हो, आप तो जो है वो उचलबार ह रहे हो तो ऐसी परिस्तिती में कावड ये जो धार्मिक भावना है उनके अंदर वो कैसे उनके अंदर आएगा तो हम समझते हैं कि इस तरह का कानून बनाने से तो बिद्वेश फैलेगा हमारा अपना सोचना है बहुत से हिंदू इसमें कह सकते हैं कि देखो ये फिर ऐसी बा में कान अर्थ América कर रहा इप आम लिखे गया और उस दुखान में औरुस दुखान में इसका आर्थिक असर पड़ेगा रातिक किया करेगा मालिक हिक्ய दुकान रहेगी लेकिन हो सटनी कर देगा को हिंदों कि आड़े अब बात यह है कि हिनुसल्मान के भावना अब तेज करोगे तो अभी मुसलमान मालिक ने हिंदू कारीगर रखे कि हिं दूनों के अंदर भिएद गया अभी तक तो यह सब बात Dhyan में नहीं थी यृद्य भी जांते थे कि यह है कि इसने इसको बनाया है कि किस भावना से बनाया है यह सब सोची नहीं रहे हैं लोग उनको भूख लगती है बस जो सामने दिख गया जाके खरीद के खा लेते हैं पहले हम लोग विचार करते थे हम लोग तो आज भी इस बात का विचार करते हैं कि कहा खाना है कब खाना है कैसे खाना है आदी आदी लेकिन अब आम जो हिंदू है वो ये सब बिशार करता नहीं है और ऐसी परिस्तिती में उसको समझाई इस तो ठीक से दी नहीं गई लोगों को भी इस बारे में ठीक से अवेरनेस लाई नहीं गई कि भई असल में इसके पीछे ये भाव है और इसमें किसी को बेद भाव डालने की हमारी किसी को निशा दिखाने की ऐसी कोई भाव ना इसा बाता बरन एक मनाया जाना चाहिए और उसके बाद इस तरह से कुछ किया जाता तो सायदा कारगर रहता लेकिन अचानक जो जिस तरह से लागू कर दिया गया है इसको तो अभी तक तो लोग समझी नहीं पा रहे हैं कि क्या है हमने तिन चार लोगों का देखा जैसे व आराम किये और उससे क्या परक पड़ता अब देखिए वो कामरवाला है लेकिन ऐसा कह रहा है